नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज तेलंगाना दौरे पर है, जहां उन्होंने KCR पर निशाना साधते हुए कहा कि राज्य सरकार से कोई सहयोग नहीं मिल रहा है। पीएम मोदी ने कहा कि केंद्र की राजग सरकार तेलंगाना के नागरिकों के सपनों को साकार करना अपना कर्तव्य समझती है। तेलंगाना पूरे देश में रेलवे के आधुनिकीकरण के लिए किए जा रहे प्रयासों का लाभ पा रहा है। प्रधानमंत्री ने कहा, कोविड 19 महामारी और रूस यूक्रेन युद्ध के कारण दुनिया अर्थव्यवस्था में उतार चढ़ाव देख रही है। भारत अनिश्चितता के इस दौरे में उन देशों में से एक है जो बुनियादी ढांचे के आधुनिकीकरण में रिकॉर्ड राशि का निवेश कर रहा है। इस साल के बजट में बुनियादी ढांचे के आधुनिकीकरण के लिए 10 लाख करोड़ रुपए आवंटित किए गए। केंद्र की परियोजना में राज्य सरकार के असहयोग से दुखी हूं। इससे तेलंगाना के लोगों के सपने प्रभावित हो रहे हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने हैदराबाद में कहा, मैं राज्य सरकार से अपील करता हूं कि वह तेलंगाना के लोगों के लिए बनाई जा रही विकास योजनाओं के कार्यान्वयन में बाधा उत्पन्न न करे। परिवारवाद और भ्रष्टाचार अलग नहीं है। जहां परिवारवाद होता है वहीं भ्रष्टाचार पनपता है। परिवारवाद को बढ़ावा देने वाली मुट्ठी भर लोग इस बात की संभावना तलाश रहे हैं कि वे तेलंगाना के लोगों के लिए शुरू की गई परियोजनाओं से कैसे लाभ हासिल कर सकते हैं, जो अपने भ्रष्ट कृत्यों से बचने की कोशिश कर रहे हैं। वे अदालत से सुरक्षा मांग रहे हैं, लेकिन अदालत ने उन्हें झटका देते हुए वापस भेज दिया। परिवारवाद तेलंगाना में गरीब लोगों को बांटे जा रहे राशन को भी लूट रहा है। तेलंगाना की तीव्र प्रगति भारत के समग्र विकास के लिए अहम है। पीएम मोदी ने आज हैदराबाद में सिकंदराबाद तिरुपति वंदे भारत एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाई। सिकंदराबाद तिरुपति वंदे भारत एक्सप्रेस जो हैदराबाद को भगवान वेंकटेश्वर तिरुपति से जोड़ती है, 3 महीने की छोटी अवधि के भीतर तेलंगाना से शुरू की जाने वाली दूसरी वंदे भारत ट्रेन है। ट्रेन दोनों शहरों के बीच यात्रा के समय को लगभग 3.5 घंटे कम कर देगी और जिसका सीधा लाभ तीर्थ यात्रियों को मिलेगा। पीएम मोदी यहां एम्स बीबीनगर और 5 राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना की आधारशिला रखेंगे। पीएम सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन के पुनर्विकास की आधारशिला भी रखेंगे और रेलवे से संबंधित अन्य विकास परियोजनाओं को राष्ट्र को समर्पित करेंगे।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।